इस वीडियो के अंदर हम Convex Lens के जितने भी ray diagrams हैं उनको देखेंगे। But before we start this lecture आपको पिछले लेक्चर की चीज़ें मैं रिवाइज करा देता हूँ क्विकली। तो इसमें कुछ रूल्स थे, जैसा कि अगर प्रिंसिपल एक्सिस की रेज पैरेलल होगी तो रिफ्रैक्ट होने के बाद वो फोकस से जाएगी, फोकस से गुजरेगी। दूसरा था अगर ये फोकस से गुजर रही है तो रिफ्रैक्ट होने के बाद ये पैरेलल हो जाएगी प्रिंसिपल एक्सिस के। और तीसरा रूल था कि अगर ये ऑप्टिकल सेंटर की तरफ जा रही है तो सेम उसी डायरेक्शन से आगे निकल जाएगी। इन तीन रूल्स की हेल्प से हम यहाँ पर सारे के सारे जो भी लेंस के ray diagram बनाएंगे। और हमें पता है कि Convex Lens एजेस से थिन और बीच से मिडल से थिक होता है। तो आइए देखते हैं। तो अगर ऑब्जेक्ट आपका इन्फिनिटी पे प्लेस्ड है, इनफाइनाइट डिस्टेंस पे प्लेस्ड है, तो जितनी भी उससे पैरेलल रेज आएंगी, parallel rays to principal axis, वो सब एक जगह पे कंसंट्रेट हो जाएंगी। तो मतलब आपका ऑब्जेक्ट यहाँ पे कितना भी बड़ा हो बट इमेज बनेगी सिर्फ एक पॉइंट साइज फोकस पे। और ऑल्दो पॉइंट साइज इमेज को देखना पॉसिबल तो है नहीं कि इन्वर्टेड है या वर्चुअल, सॉरी इन्वर्टेड है या इरेक्ट, रियल है या वर्चुअल, तो इसलिए मैं आपको बता देता हूँ इस केस में हमेशा रियल एंड इन्वर्टेड इमेज ही बनती है। नेक्स्ट, अब हम इसे रख रहे हैं टू एफ बियॉन्ड टू एफ। आपको पता है कि यहाँ पे एक फोकस था, एक सेंटर ऑफ कर्वेचर जो इसमें रहता है लेंस का, जिसे हम टू एफ भी बोलते हैं, उससे जस्ट थोड़ा सा पीछे हमने एक ऑब्जेक्ट को रखा है। इसके टॉप मोस्ट पॉइंट से जो रेज जा रही है, हम कोई भी दो रेज लेते हैं, एक जो पैरेलल जा रही है फोकस से गुजरेगी, दूसरी ऑप्टिकल सेंटर से गुजर रही है। आप चाहते तो यहाँ पे ये वाली रे भी ले सकते थे जो फोकस से जा रही है और पैरेलल हो गई, वो भी यहीं पे ही मीट करती, बट हमें कोई भी दो चाहिए तो हमने ये दो ले ली। तो ये रे गई पैरेलल फोकस से निकली, ऑप्टिकल सेंटर से सीधी जा रही है, मीट करी यहाँ पे, तो जो ये वाला पॉइंट है वो यहाँ बनेगा। एंड फिर हम, अ, ये अज्यूम कर लेते हैं कि ऑब्जेक्ट यहाँ पर ऊपर से लेके यहाँ नीचे तक ऐसे बनेगा। तो यहाँ पे हम देख सकते हैं कि हमारा जो यहाँ पर इमेज बन रहा है वो रियल एंड इन्वर्टेड है। इन्वर्टेड तो आपको दिख ही रहा है, टेढ़ा है। And why we are calling it real, क्योंकि हम इसे ए, ये डॉटेड लाइन से नहीं बन रहा है, हम इसे स्क्रीन पे कैप्चर कर सकते हैं, तो इसीलिए रियल हम इसे बोल रहे हैं। इस डायग्राम में कुछ और चीज़ें भी हैं, जैसे you, we और एफ के बारे में भी कुछ इंफॉर्मेशन दी हुई है। तो यू आपको पता है, हमने जो मिरर में पढ़ा था कि यू होता है हमारा ऑब्जेक्ट डिस्टेंस, we होता है हमारा इमेज डिस्टेंस एंड एफ होता है हमारा फोकल लेंथ। तो यहाँ पर आपको जो ऑब्जेक्ट डिस्टेंस लेना है, ये तो हमें पता है कि यहाँ तक ये ऑब्जेक्ट है हमारा, बट आपको डिस्टेंस स्टार्ट करना है ऑप्टिकल सेंटर से लेना। तो ऑप्टिकल सेंटर से ऑब्जेक्ट तक की डिस्टेंस यहाँ पे you they रखी है, ऑप्टिकल सेंटर से इमेज तक की डिस्टेंस को वी दे रखा है।
एंड ऑप्टिकल सेंटर से फोकस, Convex Lens में, Convex Lens में फोकस तो ये होता है क्योंकि सारी रेज अगर रे यहाँ से आ रही है तो यहाँ पे मीट कर रही है, तो ऑप्टिकल सेंटर से फोकस तक के डिस्टेंस को फोकल लेंथ बोला गया है। तो इससे आपको आइडिया लग गया होगा। ये सेम चीज़ यहाँ भी वैलिड है, यहाँ भी है, यहाँ भी है, बट इसे इन्होंने एक ही डायग्राम में दिखाया है। नेक्स्ट, अगर हमारा ऑब्जेक्ट टू एफ या फिर सेंटर ऑफ कर्वेचर भी हम बोल सकते हैं, एक सेंटर ऑफ कर्वेचर पे बना है तो हमारा इसका इमेज कहाँ बनेगी। तो यहाँ पे भी हमने दो ray diagram, दो रेज निकाली, पैरेलल फोकस से गई, ऑप्टिकल सेंटर से गुजरी, मीट करी यहाँ पर, और यहाँ पे हमने हमारा ऑब्जेक्ट बना दिया है। सॉरी, ऑब्जेक्ट नहीं, इमेज बना दिया। मैं बार बार पता नहीं इसे यहाँ पे इमेज को ऑब्जेक्ट क्यों बोल रहा हूँ, इमेज बना दिया है। यहाँ पर अगर हम देखेंगे इसका नेचर कैसा है, रियल एंड इन्वर्टेड, क्योंकि रियल है, आप जैसे पहले भी देखा था, इन्वर्टेड भी है। एंड एक और चीज़, यहाँ पर जो साइज ऑफ इमेज है, क्या वो आपको एकदम सेम नहीं लग रही ऑब्जेक्ट के? यस, ये एकदम सेम है। नेक्स्ट देखते हैं, अब जब हम ऑब्जेक्ट को टू एफ और एफ के बीच में रखते हैं कहीं पे, तो देखते हैं इमेज कहाँ बनती है। तो अगेन ये पैरेलल गई, फोकस से गुजरी, ऑप्टिकल सेंटर से सीधी चले गई, यहाँ पे बन रही है। यहाँ पे हम देखेंगे हमारा ये इमेज बन गई है। Image again real and inverted है, बट इस केस के अंदर जो हमारी इमेज बन रही है वो इनलार्ज्ड है। आप देख सकते हो यहाँ पे ऑब्जेक्ट इतना था और इमेज कितनी बड़ी आ रही है। और इसकी पोजीशन, इसकी पोजीशन कहाँ है, हमें पोजीशन भी ध्यान में रखनी है। इसकी पोजीशन बियॉन्ड टू एफ है या बियॉन्ड सेंटर ऑफ कर्वेचर है। ये वाला देखते हैं, इसके अंदर हमने ऑब्जेक्ट को रखा है फोकस पे, और फोकस से ray diagram हम बनाएंगे। तो देखो ये गई, फोकस से गुजरी, ये वाला पॉइंट ऑप्टिकल सेंटर से गया, and these lines will never gonna meet, ये कभी मिलेंगी ही नहीं। इसका मतलब ये कि इसकी इमेज कहीं इन्फिनिटी पे जाकर बनेगी, साइज इनलार्ज्ड होगा। ठीक है, तो आप देख रहे हो उल्टी चीज़ें, क्योंकि जब इन्फिनिटी पे हमने ऑब्जेक्ट रखा था तो फोकस पे बन रही थी इमेज, और जब हमने फोकस पे रखा ऑब्जेक्ट तो इन्फिनिटी पे बन रही है इमेज। ओके, इसका स्पेशल केस जो है Convex Mirror में जहाँ पे वर्चुअल एंड इरेक्ट इमेज बनती है, वो इकलौता ये वाला केस है। तो इसके अंदर हमारा जो ऑब्जेक्ट है वो रखा है हमने फोकस और ऑप्टिकल सेंटर के बीच में, फोकस और ऑप्टिकल सेंटर के बीच में। आप बोलोगे फोकस, हाँ, लेंस के दोनों साइड फोकस रहते हैं, तो फोकस और ऑप्टिकल सेंटर के बीच में हमने ऑब्जेक्ट रखा और इससे दो रेज बनाते हैं, एक रे गई ये और ये फोकस से गई, और एक रे गई ऑप्टिकल सेंटर से, ये स्ट्रेट चली जाएगी। अब ये तो कभी मिलने नहीं वाली, in fact it will never meet, क्योंकि ये तो दो बिल्कुल, ये तो यहाँ से चौड़ी होती जा रही है। बट अगर आप यहाँ से इसे देखोगे तो मतलब अगर हम इसे एक्सटेंड करते हैं, इसे पीछे की तरफ एक्सटेंड करते हैं, तो हमें ये डॉटेड लाइन मिलती हुई यहाँ पर दिखाई देंगी, ठीक है। तो यहाँ पे हमें इसका ये एक, यहाँ पे हमारी इसकी इमेज बनेगी, ठीक है। तो मतलब अगर कोई इसे यहाँ से देखेगा तो इट विल अपीयर कि ये रेज यहाँ पे कहीं मीट हो रही हैं। बट इसको आप क्या किसी पेपर पे, अ, कैप्चर कर सकते हो? नहीं, किसी पेपर पे ये नहीं बन सकती, इसलिए ये वर्चुअल है। और इरेक्ट पता है क्योंकि एकदम जैसे ऑब्जेक्ट रखा था बिल्कुल उसी तरीके से इरेक्ट है ये हमारा इमेज, और ये इमेज बन रही है beyond two F, beyond two F, और इनलार्ज्ड भी है। तो मैं आपको बोलूँगा कि मैंने लास्ट वीडियो में बताया था कि लेंस कैसे बनाना है, टू एफ एफ कैसे बनाना है, <clears throat> उसको देखकर ये सारे के सारे आपको अपनी नोट्स कॉपी पे बनानी है। इसे बनाने के बाद जब आप ये टेबल देखोगे, जो स्टार्टिंग में थोड़ी डरावनी लग सकती है कुछ बच्चों को, तब उतनी डरावनी लगेगी नहीं। तो यहाँ पे जो भी मैंने सारी चीज़ें आपको बताई थी वो दी हुई है कि अगर हमने एट इन्फिनिटी रखा है तो इमेज कहाँ बनेगी, एट फोकस, हाईली डिमिनिश्ड होगी, रियल एंड इन्वर्टेड होगी। इसी तरीके से मैं सारी चीज़ें डिस्कस कर चुका हूँ। ये टेबल भी आपको ईजिली याद हो जाएगी। और I think that's enough for this. Convex lens के लिए नेक्स्ट वीडियो में हम Concave Lens.